Hi everybody, welcome back to another video. दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपने Skillshare के प्रीमियम अकाउंट को सब्सक्राइब किया है। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि आप कैसे Skillshare के प्रीमियम सब्सक्रिप्शन को दो महीने के लिए फ्री में ले सकते हो, जिससे कि आप कोई भी कोर्स इनका आप देख सकते हो, यहाँ से ब्राउज कर सकते हो। इनके पास हर फील्ड से रिलेटेड कोर्सेज हैं, जैसे कि animation, creative writing, film and video, यहाँ पे बिजनेस एनालिटिक्स, मार्केटिंग और भी बहुत सारे यहाँ पे U I U X design, web development, photography, music, illustration, बहुत ही डिफरेंट नीच में यहाँ पे कोर्सेज आपको मिलते हैं जो कि आप बहुत ईजिली यहाँ से पढ़ के स्किल को एक्वायर कर सकते हो। तो बहुत सारे लोगों ने इस पे इनरोल किया था, फ्री में सब्सक्रिप्शन लिया था दो महीने के लिए। तो अगर आपने भी यहाँ पे दो महीने का सब्सक्रिप्शन लिया है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, या फिर आप प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो भी इस वीडियो को लास्ट तक देखना। तो दोस्तों आपने अगर प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लिया होगा तो आपने क्रेडिट कार्ड यूज किया होगा। क्रेडिट कार्ड बोले तो यहाँ पे अगर आप सब्सक्राइब करते हो दो महीने के लिए प्रीमियम सब्सक्रिप्शन, तो आपको अपना क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड जो भी आप बोल लो वो यूज करना होता है ताकि यहाँ पे आपको फ्री ट्रायल मिल सके। तो सबसे पहले आपको एक और इम्पोर्टेंट बात बता दूं प्रीमियम सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड। अगर आप यहाँ पे प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेते हो क्रेडिट कार्ड यूज करके तो आपको दो महीने के लिए प्रीमियम सब्सक्रिप्शन तो मिल जाता है, बट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखने के लिए ये होता है कि दो महीने बाद आपके डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड जो भी आपने यूज किया है उससे बैलेंस कट जाता है ताकि नेक्स्ट जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको मिल जाए। तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिक होता है, आपको कुछ भी ओटीपी वगैरह नहीं आएगा, मतलब कि ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे। तो अगर आपने अपना क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड यूज किया है तो दो महीने से पहले आप जरूर से यहाँ पे अकाउंट में जाके अपने प्रीमियम सब्सक्रिप्शन को, आप अपने प्लान को कैंसिल जरूर कर लो, नहीं तो आपका बैलेंस कट जाएगा। तो बैलेंस अगर आप कटने से रोकना चाहते हो तो सिंपल यहाँ पे क्लिक करो, उसके बाद अकाउंट सेटिंग में जाओ। अकाउंट सेटिंग में जाने के बाद आपको सिंपल यहाँ पे देख सकते हो मेरा अकाउंट ओपन हो गया, मेरा ईमेल आईडी वगैरह दिया हुआ है, टाइम जोन वगैरह दिया हुआ है। तो यहाँ पे उसके बाद आपको आना है पेमेंट्स में। सिंपल आप अगर पेमेंट्स में आते हो तो यहाँ पे देख सकते हो पेमेंट्स आ गया, मेंबरशिप आ गया, यहाँ पे कैंसिल मेंबरशिप का ऑप्शन आया, यहाँ पे पेमेंट मेथड्स, यहाँ पे देखो मास्टर कार्ड मैंने यूज किया था, यहाँ पे नंबर है two zero one two five, यहाँ पे इसका एक्सपायरी डेट है। तो यहाँ से आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे सितंबर 16 को मेरा बैलेंस कटेगा, यहाँ से your next yearly charge for twenty four dollar, यहाँ पे एक साल के लिए चौबीस डॉलर मेरे अकाउंट से कट जाएगा यहाँ पे 16 सितंबर को। तो अगर कटने से आप रोकना चाहते हो तो 16 सितंबर से पहले 10 दिन पहले या फिर जितना आपको अच्छा लगे उतना दिन पहले इसको जरूर से कैंसिल कर लेना, वरना आपके अकाउंट से बैलेंस कट सकता है। तो इसको कैंसिल करने के लिए सिंपल आपको कैंसिल मेंबरशिप पे क्लिक करना है। मैंने कैंसिल मेंबरशिप पे क्लिक कर दिया है। Going so soon, you haven't completed a class yet, we have got Thousands to learn from. You have still 29 days to learn on Skillshare before your next billing cycle. तो यहाँ पे आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, यहाँ पे कंटिन्यू विथ कैंसिलेशन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपका जो भी मेंबरशिप है वो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे आपके सामने मैसेज आता है कि आप जो भी प्रीमियम क्लासेस हैं उनके जो भी आपका एसेस है वो आपको नहीं मिलेगा और जो भी नए प्रीमियम सब्सक्रिप्शन आने वाले हैं, कोर्सेज आने वाले हैं, वो भी आपको नहीं मिलेंगे। तो आपको सिंपल कंटिन्यू एंड कैंसिलेशन पे क्लिक करना है, कैंसिल मेंबरशिप पे क्लिक करना है, मतलब आपको एट द लास्ट अपने मेंबरशिप को कैंसिल कर लेना है अगर आप चाहते हो कि आपके अकाउंट से बैलेंस ना कटे तो। Your membership is cancel, come back any time, please choose one. तो यहाँ पे देख सकते हो I am not interested in the membership classes available, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो इसको और आप एक्सप्लेन करना ना चाहो यहाँ से तो यहाँ से सबमिट कर दो। और इसके बाद देखोगे आपका जो सब्सक्रिप्शन है वो यहाँ से कैंसिल हो गया। अगर आप जाते हो यहाँ पे देखते हो गो टू प्रीमियम आने लगा, मतलब कि मैंने जो सब्सक्रिप्शन था वो यहाँ से कैंसिल कर दिया। अब अकाउंट में जाते हैं, अब पेमेंट्स में जाते हैं तो यहाँ पे देखेंगे आपकी जो आपका मेंबरशिप है वो यहाँ से देख सकते हो, your membership has been cancelled and will expire on seventeen to become a member. यहाँ पे देख सकते हो, आप कर सकते हो यहाँ पे। और आप और भी ज़्यादा सिक्योर होना चाहते हो और चाहते हो कि आपका बैलेंस बिल्कुल ना कटे तो सिंपल आपको अकाउंट सेक्शन में आना है यहाँ पे, और यहाँ पे आने के बाद सिंपल आप नीचे देखते हो डीएक्टिवेट योर अकाउंट। तो यहाँ से अगर आप डीएक्टिवेट करते हो तो आपका अकाउंट डिसेबल हो जाएगा। इसका मतलब ये होता है कि आप मतलब आपके अकाउंट से बिल्कुल भी पैसा नहीं कटेगा। यहाँ पे your log in will be disabled, any content you have posted will be hidden from public view, you can reactivate your account at any time by contacting Skillshare support. तो सिंपल आपको डीएक्टिवेट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद जो आपका अकाउंट है डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो अकाउंट है फुल्ली डीएक्टिवेटेड हो गया, आपने अपना पेमेंट जो भी था मेंबरशिप को कैंसिल कर दिया, तो आपका बैलेंस बिल्कुल नहीं कटेगा। ये अगर आप चाहते हो कि आप दो महीने का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो या फिर आपको स्किल शेयर का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप मुझे कमेंट करके बताओ, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता सकूं कि कैसे आप अब दो महीने का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना और आप जरूर से प्रीमियम सब्सक्रिप्शन कैंसिल कर लेना अगर आप चाहते हो कि आपका बैलेंस ना कटे तो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning.